इस वीडियो में हम लोग बिहार बोर्ड वर्ग 7 अध्याय 1 प्रश्नावली 1.1 का प्रश्न संख्या 1 से देखेंगे। तो देखिए प्रश्न संख्या 1 में कह रहा है निम्नलिखित के बीच की सभी पूर्णांक संख्याएं लिखिए। ये जो पूर्णांक संख्या दिया हुआ है दोनों, इनके बीच की पूर्णांक संख्या आप लोगों को लिखना है। तो चलिए इनको समझते हैं हम अपने कॉपी में। तो यहाँ पर देखिए अध्याय 1 प्रश्नावली 1.1 और वर्ग है 7वीं। इसमें प्रश्न संख्या 1 में कह रहा है निम्नलिखित के बीच की सभी पूर्णांक संख्याएं लिखिए। प्रश्नों को समझिए, प्रश्न में क्या कह रहा है, कह रहा है निम्नलिखित के बीच, ये जो दिया हुआ है इन दोनों के बीच क्या करना है, पूर्णांक जितना भी पूर्णांक है उनको लिखना है। इन दोनों के बीच ये देखिए ये हमारा हो गया ऋणात्मक पूर्णांक और ये हो गया धनात्मक पूर्णांक। अब ऋणात्मक पूर्णांक ये कैसे हो गया और ये धनात्मक पूर्णांक कैसे हो गया, तो इन सभी के बारे में हमने आपको पिछले वीडियो में बताया हुआ है। जो प्लस में हो इनके पीछे कुछ भी चिन्ह है इसका मतलब ये जो है प्लस में है, और यहाँ पर देखिए ये माइनस में है, तो माइनस वाला हमेशा ऋणात्मक संख्या होता है और प्लस वाला हमेशा धनात्मक संख्या होता है। इसे आप लोगों को याद रखना है। तो देखिए इनके बीच की यहाँ पर संख्या क्या करना है आप लोगों को, पूर्णांक संख्या को लिखना है। तो उसको हम कैसे लिखेंगे, तो इसके लिए आप लोग समझिए संख्या रेखा को। ये हमारा संख्या रेखा, इसके बारे में भी हमने आपको पिछले वीडियो में बता दिया है। अगर आपने मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा तो आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर के देख लीजिए। तो ये हमारा संख्या रेखा, इस तरह से होता है संख्या रेखा। और संख्या रेखा पर आप लोग को याद रखना है बीच में होता है शून्य, और शून्य के दाईं ओर हमेशा धनात्मक संख्या होता है और शून्य के बाईं ओर हमेशा ऋणात्मक संख्या होता है, इस तरह से। तो इसे आप लोग को याद रखना है। तो यहाँ पर देखिए ये है ऋणात्मक संख्या, तो ऋणात्मक संख्या इधर होगा शून्य के बाईं ओर। तो यहाँ पर देखिए ऋणात्मक संख्या माइनस पाँच का है, तो माइनस पाँच यहाँ पे है, तो ये हो गया माइनस पाँच। और यहाँ पर देखिए ये हमारा धनात्मक पूर्णांक है 5, तो धनात्मक पूर्णांक आगे होता है दाईं ओर, तो दाईं ओर जाइए 5 पर, तो 5 यहाँ पर है। माइनस पाँच से लेके और 5 के बीच में, इनके बीच में जितना भी पूर्णांक दिया हुआ है उनको क्या करना है, लिखना है। कह रहा है सभी पूर्णांकों को लिखना है। तो यहाँ पर देखिए माइनस पाँच के बाद क्या है, इससे आगे माइनस चार, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, जीरो, एक, दो, तीन, चार, चार तक आप लोगों को लिखना है यहाँ पर माइनस चार से। तो यहाँ पर लिखिए माइनस चार, इसके बाद क्या लिखेंगे माइनस में तीन, माइनस में दो, माइनस में एक, शून्य, एक, दो, तीन, चार। तो यहाँ पर देखिए यहाँ से लेकर हमने लिख दिया है, इनके बीच की पूर्णांक को लिख दिया है। माइनस पाँच से लेकर पाँच तक के बीच का पूर्णांक दिया हुआ था जो, उसको हमने लिख दिया संख्या रेखा के माध्यम से। इसके बारे में हमने आपको पिछले वीडियो में बता चुके हैं। अब देखिए यहाँ पर बी नंबर में, बी नंबर में है यहाँ पर माइनस दो और आठ के बीच के पूर्णांक को लिखना है। तो देखिए माइनस दो क्या है, ऋणात्मक पूर्णांक है, तो शून्य के बाईं ओर हमेशा ऋणात्मक पूर्णांक होता है। तो यहाँ पर है माइनस दो, माइनस दो और आठ, ये हो गया धनात्मक पूर्णांक, आठ क्या है धनात्मक पूर्णांक। तो यहाँ पर माइनस दो और आठ के बीच पूर्णांक को लिखना है। तो यहाँ पर देखिए इनके बीच की पूर्णांक, इनके बीच की पूर्णांक ये सारा हो गया इतना, तो माइनस एक, जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात तक। तो यहाँ पर लिख दीजिए माइनस एक, जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात के बाद आठ है तो ये दिया हुआ है, तो इनके बीच की माइनस दो और आठ के बीच की पूर्णांक हो गया, ये पूर्णांक संख्या हो गया। अब इसी तरह से यहाँ पर सी नंबर समझिए, इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। अब देखिए सी नंबर में, सी नंबर में है माइनस छः और माइनस दो के बीच की पूर्णांक को लिखना है। अब देखिए दोनों ऋणात्मक पूर्णांक है, तो ऋणात्मक पूर्णांक इधर है शून्य के बाईं ओर, तो यहाँ पर ढूंढिए इसमें माइनस छः है, तो माइनस छः देखिए कहाँ पे है, माइनस छः और माइनस दो, तो माइनस छः यहाँ पर है, ये है माइनस छः और माइनस दो यहाँ पे है। तो इन दोनों के बीच की पूर्णांक को लिखना है, इन दोनों के बीच की पूर्णांक क्या है, माइनस पाँच, माइनस चार, माइनस तीन, तो यहाँ पर लिख दीजिए माइनस पाँच, माइनस चार, माइनस तीन, ये हो गया इनके बीच की पूर्णांक। अब इसके बाद है डी नंबर, डी नंबर में माइनस चार और माइनस दस के पूर्णांक, माइनस दस के बीच की पूर्णांक, तो माइनस चार कहाँ पे है, माइनस चार यहाँ पे है, और माइनस दस कहाँ पे है, माइनस दस यहाँ पे है। तो इनके बीच की पूर्णांकों को क्या करना है आप लोगों को लिखना है। तो यहाँ पर माइनस चार के बाद क्या होता है, माइनस पाँच, फिर माइनस छः, माइनस सात, माइनस आठ, माइनस नौ तक लिख देना है। तो लिख दीजिए माइनस पाँच, माइनस छः, माइनस सात, माइनस आठ, माइनस नौ। इस तरह से हमने यहाँ पे इन दोनों के बीच की पूर्णांकों को इस तरह से हमने लिख दिया। तो इस तरह से आप लोग प्रश्न संख्या एक को देख लिया। अब हम देख लेते हैं प्रश्न संख्या दो को। अब देखिए प्रश्न संख्या दो में क्या कह रहा है। प्रश्न संख्या दो कह रहा है निम्नलिखित में से प्रत्येक में बड़े पूर्णांक पर घेरा, इस तरह से घेरा लगाए। तो यहाँ पर देखिए ये दो पूर्णांक दिया हुआ है और जो पूर्णांक बड़ा है उस पर क्या करना है आप लोगों को, घेरा लगाना है। तो कैसे पता करेंगे कौन सा पूर्णांक बड़ा है, तो आप लोगों को याद रखना है जितना भी ऋणात्मक पूर्णांक है वो हमेशा क्या होता है, धनात्मक पूर्णांक से छोटा होता है। धनात्मक पूर्णांक जैसे यहाँ पर देखिए ये याद रखना है, शून्य से यहाँ पर इधर जितना भी ऋणात्मक पूर्णांक है, जितना भी ऋणात्मक पूर्णांक है वो शून्य से छोटा होता है, और यहाँ पर जितना भी धनात्मक पूर्णांक है वो शून्य से बड़ा होता है। इस बातों को आप लोगों को याद रखना है। तो शून्य से देखिए आगे जितना भी संख्या, जैसे यहाँ पे चार है, ये शून्य से आगे है, तो यहाँ पर ये जो चार है, चार से हमेशा ऋणात्मक पूर्णांक क्या होगा, छोटा होगा। तो देखिए चार से छोटा होगा ऋणात्मक पूर्णांक, जितना भी ऋणात्मक पूर्णांक है वो सभी क्या होगा, धनात्मक पूर्णांक से हमेशा छोटा होगा। तो देखिए ये चार जो है ये बड़ा होगा माइनस बीस से। अगर यही दोनों धनात्मक पूर्णांक होता, अगर ये प्लस में होता और ये भी प्लस में होता तो ये बड़ा पूर्णांक होता, लेकिन ये माइनस में और ये प्लस में है तो ये बड़ा पूर्णांक होगा, प्लस वाला हमेशा बड़ा पूर्णांक होता है। अब देखिए बी नंबर में, बी नंबर में है माइनस पंद्रह और माइनस आठ। अब देखिए इसमें से कौन सा संख्या बड़ा होगा, जब एक धनात्मक पूर्णांक था और एक ऋणात्मक पूर्णांक था तो हमने क्या कहा था कि धनात्मक पूर्णांक हमेशा ऋणात्मक पूर्णांक से बड़ा होता है, लेकिन इसमें देखें तो दोनों ऋणात्मक पूर्णांक है, तो इसमें से कौन सा बड़ा होगा। तो इसमें आप लोगों को याद रखना है धनात्मक पूर्णांक में रहे संख्या, जैसे यहाँ पर एक और दूसरा चार, इसमें से अगर हम पूछे आप लोगों को कौन सा संख्या बड़ा है, एक या चार, तो आप कहिएगा चार संख्या जो है बड़ा है।
लेकिन ऋणात्मक संख्या में जाते हैं तो इसका उल्टा हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए इसका उल्टा क्या हो जाता है, जैसे यहाँ पर माइनस आठ, तो माइनस आठ हमेशा बड़ा होगा माइनस पंद्रह से। इसमें यहाँ पर धनात्मक पूर्णांक का ये क्या होता है, उल्टा हो जाता है। देखिए धनात्मक पूर्णांक में देखें तो एक से बड़ा है चार, लेकिन ऋणात्मक पूर्णांक में देखें तो ये जो है एक, ये बड़ा है माइनस चार से। इसे आप लोगों को याद रखना है। तो देखिए यहाँ पर जो है जो जीरो के नजदीक हो, देखिए जीरो के नजदीक माइनस आठ है या माइनस पंद्रह, तो देखिए पहले तो माइनस आठ आता, इसके बाद आगे जाएंगे तो माइनस पंद्रह आएगा। तो जो जीरो के नजदीक हो वो हमेशा बड़ा पूर्णांक होगा माइनस में। तो देखिए ये जो माइनस आठ है ये बड़ा पूर्णांक होगा। अब देखिए सी नंबर में, सी नंबर में देखें तो ये है जीरो और माइनस पाँच, तो इस दोनों में से कौन सा बड़ा पूर्णांक होगा, तो हमने आपको क्या बताया, जीरो जो है जब जितना भी ऋणात्मक पूर्णांक है उनसे बड़ा होता है, तो ये जो जीरो है ये ऋणात्मक पूर्णांक से बड़ा होगा। और यहाँ पर देखिए जीरो ये जितना भी धनात्मक पूर्णांक होता है उनसे छोटा होता है, इसे आप लोगों को याद रखना है। अब देखिए डी नंबर में इसी तरह से इसमें भी देखेंगे कौन सा संख्या बड़ा होगा, माइनस बीस या माइनस सात। तो देखिए हमने आपको क्या बताया, जो जीरो के नजदीक हो वो हमेशा माइनस में, जो जीरो के नजदीक हो वो हमेशा बड़ा पूर्णांक होता है, बड़ा पूर्णांक होता है। ये सिर्फ ऋण हम ऋणात्मक पूर्णांक के लिए बता रहे हैं, धनात्मक पूर्णांक में ऐसे नहीं देखना है। जो धनात्मक पूर्णांक में इस तरह से देखना है, जो जितना आगे हो वो हमेशा बड़ा पूर्णांक होता है। जैसे एक से ये जो है आगे है चार, तो ये हमेशा बड़ा पूर्णांक होगा। लेकिन इसमें उल्टा होता है, जो जीरो के नजदीक हो वो हमेशा बड़ा पूर्णांक होता है। तो देखिए माइनस सात जो है यहाँ पर पहले है, माइनस सात पहले, इसके बाद माइनस बीस आगे जाएंगे तो आ गया, तो यहाँ पर इनके नजदीक में है माइनस सात, तो ये बड़ा पूर्णांक हो गया। अब देखिए यहाँ पर पच्चीस है बड़ा या माइनस दो बड़ा है, तो ये धनात्मक पूर्णांक है तो ये बड़ा हो जाएगा। तो इस तरह से हम इस पर क्या करेंगे, घेरा लगा देंगे। अब देखिए एफ नंबर में ये माइनस में बीस और माइनस में अठारह, तो जो कम संख्या हो, जो छोटा संख्या हो वही हमेशा बड़ा होता है ऋणात्मक पूर्णांक में, तो ये हो गया बड़ा पूर्णांक। तो इस तरह से हमने प्रश्न संख्या दो को भी देख लिया। अब हम देख लेते हैं प्रश्न संख्या तीन को। अब देखिए प्रश्न संख्या तीन में क्या कह रहा है, प्रश्न संख्या तीन कह रहा है रिक्त स्थानों में उचित चिन्ह, ये हो गया बड़ा का चिन्ह, जिसके तरफ ये मुंह इस तरह से बना हो वो हमेशा बड़ा होता है, और जिसके तरफ से ये तीर लगा हो वो हमेशा छोटा होता है, और ये है बराबर का चिन्ह। तो कह रहा है बड़ा छोटा और बराबर को भरिए। तो देखिए जो बड़ा संख्या होगा उसके तरफ से हम किस तरह से यहाँ पर देंगे, इस तरह से मुंह बना देंगे, और जो छोटा होगा उसके तरफ से तीर का निशाना लग जाएगा, और अगर दोनों संख्या बराबर हो तो इस तरह से हम निशाना दे देंगे। तो देखिए इन दोनों में कौन सा संख्या बड़ा होगा, तो इसे आप लोगों को समझना है। तो देखिए हमने आपको क्या बताया है, जब ऋणात्मक संख्या हो दोनों तो हमेशा जो छोटा संख्या होता है वो बड़ा कहलाता है। तो देखिए छह बड़ा है या आठ बड़ा है, तो ये छह बड़ा होगा अगर ऋणात्मक पूर्णांक में है तो। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, जो बड़ा संख्या होता है उसके तरफ से हम मुंह बना देते हैं, और जो छोटा संख्या होता है उसके तरफ से इस तरह से तीर लगा देते हैं। ये तीर लगा हुआ है देखिए इसके तरफ से। अब देखिए बी नंबर में जीरो बड़ा है या चार बड़ा है, तो हमेशा पता आप लोगों को जीरो से बड़ा होगा चार, जितना भी यहाँ पर धनात्मक पूर्णांक है वो जीरो से बड़ा होगा, यानी कि शून्य से बड़ा होगा। तो हम इसके तरफ से क्या करेंगे, इस तरह से तीर लगा देंगे।
अब देखिए इसमें इन दोनों में कौन सी संख्या बड़ा है, तो हमने आपको क्या बताया, जितना भी ऋणात्मक पूर्णांक है वो हमेशा धनात्मक पूर्णांक से छोटा होता है। तो ये देखिए दो से हमेशा छोटा होगा तो दो बड़ा होगा, तो इसके तरफ से हम इस तरह से तीर का निशाना दे देंगे, जिस जो छोटा हो उसके तरफ से तीर देंगे और जो बड़ा हो उसके तरफ से इस तरह से मुंह देखिए खुला होगा, इसकी तरफ से इस तरह से मुंह खुला हुआ है। अब देखिए डी नंबर में, डी नंबर में देखिए तो ये माइनस पचास और यहाँ पर देखिए माइनस चौवन प्लस चार है, तो इसको हम इस तरह से हल कर सकते हैं। देखिए एक प्लस में और एक माइनस में हो तो क्या होता है, संख्या घटता है। अब घटेगा किस में से, तो चार में से तो चौवन घटेगा नहीं, तो चौवन में से हम चार को घटाएंगे, तो यहाँ पर चौवन में से चार को घटाएंगे तो आ जाएंगे पचास। अब देखिए हम किस में से घटाए तो पचास आया है, चौवन में से हम कटाए चार को तो पचास आया है। तो देखिए चौवन क्या चीज में है, माइनस में है, तो यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगा देंगे। तो देखिए इधर भी माइनस पचास आता है और इधर भी माइनस पचास, जब दोनों में माइनस पचास हो तो हम क्या करेंगे, बराबर का चिन्ह लगा देंगे इस तरह से। अब देखिए ई नंबर में देखिए इसमें भी पच्चीस और इधर भी पच्चीस, तो ये भी क्या होगा, बराबर होगा। अब देखिए इधर देखिए यहाँ पर देखिए ये चार और ये है माइनस पंद्रह, संख्या बड़ा कौन सा है, पंद्रह है। संख्या देख रहे हैं, ये चिन्ह नहीं देख रहे हैं, चिन्ह देखे तो एक प्लस में है और एक माइनस में है, पीछे कुछ भी चिन्ह है इसका मतलब ये प्लस में और ये माइनस में है। जब अलग अलग चिन्ह हो तो क्या होता है, घटता है। अब घटेगा किस में से, तो जो संख्या बड़ा होगा तो पंद्रह में से हम चार को घटाएंगे, तो पंद्रह में से चार को घटाएंगे तो ग्यारह। और यहाँ पर देखिए पंद्रह का चिन्ह क्या है, माइनस का चिन्ह है, पंद्रह के पीछे लगा है माइनस का चिन्ह, तो माइनस का चिन्ह लगा दीजिए। और यहाँ पर देखिए ये बीस में से दो घटाएंगे, दो में से तो बीस घटेगा नहीं, तो बीस में से दो को घटाएंगे तो अठारह। और देखिए यहाँ पर बीस के पीछे क्या चिन्ह लगा है, माइनस, तो माइनस का चिन्ह लगा दीजिए। अब हमने आपको क्या बताया है, देखिए दोनों माइनस में है, जब दोनों माइनस में हो तो संख्या कौन सा बड़ा होता है, माइनस में जो है छोटा संख्या जो है बड़ा कहलाता है। तो माइनस में ग्यारह है और ये माइनस में अठारह है, तो ये बड़ा होगा हमेशा, ये संख्या क्या होगा, बड़ा होगा और ये छोटा होगा। तो इस तरह से आप लोग प्रश्न संख्या तीन को भी समझ गए। अब हम देख लेते हैं प्रश्न संख्या चार को। अब देखिए प्रश्न संख्या चार में क्या कह रहा है, प्रश्न संख्या चार कह रहा है नीचे दिए गए पूर्णांकों को बढ़ते क्रम में लिखिए। ये जो नीचा दिया गया ये पूर्णांक, इस पूर्णांक को क्या करना है, बढ़ते क्रम में लिखना है। और बढ़ते क्रम में लिखने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले सबसे छोटा पूर्णांक को लिखते हैं, फिर उससे जो है जो सबसे छोटा होगा उनसे बड़ा पूर्णांक को, फिर उनसे बड़ा पूर्णांक को, इस तरह से हम लिखते चले जाते हैं। यहाँ पर कह रहा बढ़ते क्रम में लिखने के लिए तो, तो यहाँ पर देखिए सबसे छोटा पूर्णांक क्या होगा, तो सबसे छोटा पूर्णांक होता है माइनस वाला, और माइनस वाला में भी सबसे छोटा पूर्णांक क्या होता है, जो सबसे बड़ा संख्या हो। माइनस में सबसे बड़ा संख्या कौन सा है, माइनस आठ है, तो ये सबसे छोटा होगा। और जो सबसे छोटा होता है माइनस में वो बड़ा संख्या कहलाता है, इसे आप लोगों को याद रखना है। तो माइनस आठ जो है सबसे छोटा संख्या। अब माइनस आठ से बड़ा संख्या देखिए, ये नहीं कि सबसे बड़ा संख्या नहीं देखना है, माइनस आठ से बड़ा, माइनस आठ से बड़ा है माइनस पाँच, तो यहाँ पर लिख देंगे माइनस में पाँच। अब देखिए माइनस पाँच से बड़ा क्या है, माइनस में दो, तो लिख देंगे माइनस में दो। अब देखिए माइनस में दो से यहाँ पर बड़ा, अब देखना इससे बड़ा, इससे बड़ा है बारह, तो लिख देंगे बारह। अब इससे बड़ा क्या है, इससे बड़ा है पंद्रह, तो ये लिख देंगे पंद्रह संख्या। और इसके बाद है ये बीस, तो लिख दीजिए बीस। तो इस तरह से यहाँ पर हमने क्या किया, बढ़ते क्रम में इस तरह से लिख दिया। देखिए माइनस आठ से बड़ा हो गया माइनस पाँच, माइनस पाँच से बड़ा हो गया माइनस दो, माइनस दो से बड़ा हो गया बारह, बारह से बड़ा हो गया पंद्रह, पंद्रह से बड़ा हो गया बीस। तो इस तरह से आप लोग प्रश्न संख्या चार का ए नंबर देख लिया। अब बी नंबर में समझिए, बी नंबर में दिया है इस तरह से, यहाँ पर देखिए संख्या दिया पूर्णांक संख्या, और इसमें क्या करना है, बढ़ते क्रम में इसको लिखना है। तो सबसे छोटा संख्या को सबसे पहले लिखिए। अब कहिएगा ये शून्य बड़ा है या माइनस चार बड़ा है, बताइए कौन सा संख्या बड़ा है। तो आप लोग को याद रखना है, हमने आपको क्या बताया, देखिए जितना भी ऋणात्मक पूर्णांक है वो हमेशा शून्य से छोटा होता है। तो ऋणात्मक पूर्णांक क्या होता है, सबसे छोटा होता है, यहाँ पर शून्य से हमेशा छोटा होता है। तो सबसे पहले ऋणात्मक पूर्णांक को लिखना है, और ऋणात्मक पूर्णांक में सबसे छोटा संख्या कौन सा होगा, माइनस चार या माइनस पंद्रह। तो हमने आपको क्या बताया, जो जितना बड़ा संख्या होगा माइनस में वो हमेशा सबसे छोटा ही होगा। तो ये माइनस पंद्रह जो है सबसे छोटा होगा, ये प्लस वाला का उल्टा होता है। अब इसके बाद देखिए इनसे बड़ा संख्या माइनस चार, पंद्रह से बड़ा है माइनस चार, माइनस चार, और माइनस चार से बड़ा है यहाँ पर देखिए माइनस दो, माइनस में दो, और देखिए माइनस दो से बड़ा है शून्य, और शून्य से बड़ा क्या है, शून्य से बड़ा है पाँच, और पाँच से बड़ा क्या है तो आठ है। तो इस तरह से आप लोग यहाँ पर बढ़ते क्रम में इसको सजा लिए हैं। अब हम देख लेते हैं प्रश्न संख्या पाँच को। अब देखिए प्रश्न संख्या पाँच में क्या कह रहा है, प्रश्न संख्या पाँच कह रहा है नीचे दिए गए पूर्णांकों की अगली पूर्णांक संख्या बताइए। तो यहाँ पर देखिए ये जो नीचा दिया गया जितना भी पूर्णांक, उनका अगली पूर्णांक बताना है। तो इसको हम संख्या रेखा से समझते हैं। यहाँ पर ये हमारा संख्या रेखा, तो इनके अगली पूर्णांक क्या होगा, माइनस अठारह का अगली पूर्णांक। इसको हम इस तरह से समझते हैं। देखिए पंद्रह का अगली पूर्णांक क्या होता है, पंद्रह के बाद क्या होता है, सोलह होता है। इस तरह से हम सोलह लिखेंगे। तो इसमें देखिए माइनस अठारह के बाद क्या होगा, तो माइनस अठारह के बाद क्या करना है, जैसे यहाँ पर देखिए माइनस दो के बाद क्या होगा, तो माइनस दो के बाद इधर से देखना है। जैसे यहाँ पर अगर आपको पूछे, यहाँ पर देखिए तीन है और इधर है माइनस दो, तो देखिए इस तरह से आगे हम चलते जाए, इस तरह से आगे जाएंगे ना कि पीछे, ये पीछे हो गया। इस तरह से ये देखिए ये हमारा पीछे चलता है, शून्य से हम इधर चले तो ये पीछे चल रहा है और इधर आगे चलता है। तो ठीक इसी प्रकार इसमें देखिए माइनस अठारह, मान लीजिए अगर यहाँ पे माइनस है सत्रह, मान लेते हैं कि ये माइनस सत्रह है और ये माइनस अठारह, तो पहले कौन है माइनस सत्रह, और इसके बाद क्या है माइनस सोलह होगा, फिर माइनस ये आगे चलता जाएगा इस तरह से, और ये पीछे है, इसे आप लोगों को याद रखना है। माइनस सत्रह से पहले है ये माइनस अठारह, और इससे आगे चलते जाएंगे इस तरह से। तो यहाँ पर देखिए माइनस अठारह से जो है यहाँ पर क्या कह रहा है अगली पूर्णांक, तो माइनस अठारह के बाद क्या हो जाएगा माइनस सत्रह हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर बी नंबर में, बी नंबर पंद्रह के बाद क्या होता है सोलह, इसका अगली पूर्णांक क्या है तो पंद्रह के अगला क्या होता है सोलह होता है, माइनस बीस का पूर्णांक अगला, तो यहाँ पर इसका उल्टा हो जाता है। देखिए इसका उल्टा, अगर देखिए पंद्रह से आगे चले तो सोलह, लेकिन यहाँ पर देखिए इसे हम कम कर दिया अगर घटाव में रहता है तो। यहाँ पर देखिए इसमें भी ऋणात्मक संख्या माइनस में है तो इसको क्या करेंगे एक संख्या कम कर देंगे, और इस तरह से नहीं समझ आ रहा है तो माइनस में उन्नीस लिख दीजिए, अगली पूर्णांक हो गया माइनस में उन्नीस। अब देखिए अठारह का अगली पूर्णांक हो जाएगा उन्नीस, अगर धनात्मक पूर्णांक में है तो इस तरह से हम क्या करते हैं एक संख्या को आगे जोड़ लेते हैं, और ऋणात्मक संख्या में रहता है तो उसको हम एक पीछे कर देते हैं। इस तरह से आप लोग समझ सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए माइनस पाँच, तो ये हम क्या करेंगे माइनस चार लिख देंगे, इसका अगली पूर्णांक हो गया। तो इस तरह से आप लोग प्रश्न संख्या पाँच को भी देख लिए। अब हम देख लेते हैं प्रश्न संख्या छह को। आप प्रश्न संख्या छह को समझिए। अब देखिए प्रश्न संख्या छह में क्या कह रहा है, प्रश्न संख्या छह कह रहा है नीचे दिए गए पूर्णांकों के पहले का पूर्णांक बताइए। यहाँ पर प्रश्न संख्या पाँच का ये उल्टा है, उसमें कह रहा था अगली पूर्णांक लिखने के लिए यानी कि आगे की पूर्णांक, और ये कह रहा है पहले की पूर्णांक लिखने के लिए। तो पच्चीस से पहले क्या होता है चौबीस होता है, चौबीस के बाद होता है पच्चीस, तो यहाँ पर पच्चीस से पहले लिखना है तो पहले लिख दीजिए चौबीस हो गया।
और यहाँ पर देखिए ये ऋणात्मक पूर्णांक में है, तो इसका यहाँ पर धनात्मक पूर्णांक का क्या होता है, ऋणात्मक पूर्णांक उल्टा हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए उनसठ के पहले क्या होता है, साठ होता है, माइनस में साठ हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर सी नंबर में माइनस पचपन, तो माइनस पचपन से यहाँ पर पहले कह रहा है तो माइनस पचपन से पहले हो जाएगा माइनस छप्पन, माइनस छप्पन हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर माइनस छब्बीस, माइनस छब्बीस से पहले हो जाएगा माइनस सत्ताईस। और यहाँ पर देखिए ये प्लस में है, प्लस में यहाँ पर देखिए ये भी प्लस में और ये भी प्लस में, इसके पीछे प्लस का चिन्ह लगा है और इसके पीछे प्लस का चिन्ह लगा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि ये प्लस में नहीं है। अगर कोई भी संख्या हो और उनके पीछे कुछ भी चिन्ह ना लगा हो, इसका मतलब वो संख्या प्लस में रहता है। और अगर यहाँ पर देखिए जैसे माइनस में लगाने के लिए हमेशा माइनस लगा रहना चाहिए, अगर यहाँ पर माइनस नहीं लगा रहता तो ये हमारा प्लस वाला संख्या होता। तो ठीक इसी प्रकार यहाँ पर देखिए एक सौ के पहले वाला संख्या लिखना है पूर्णांक संख्या, तो यहाँ पर हो जाएंगे निन्यानवे। पूर्णांक संख्या क्या होता है इसके बारे में हमने आपको पिछले वीडियो में बता दिया है, दिया है। अगर आपने मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा तो जाकर के देख लीजिए। अब देखिए प्रश्न संख्या सात में क्या कह रहा है। अब देखिए प्रश्न संख्या सात में कह रहा है रिक्त स्थानों को भरिए। यहाँ पर देखिए ये जो खाली जगह है उसको क्या करना है, भरना है। तो देखिए ये है माइनस में पाँच और ये है प्लस में दो। तो यहाँ पर देखिए इसको जब हल करें तो ये माइनस में पाँच और यहाँ पर इसके पीछे कुछ भी चिन्ह, इसका मतलब प्लस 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 हो गया दो। तो यहाँ पर देखिए ये, ये हो गया प्लस में और ये हो गया माइनस में। जब दोनों अलग अलग चिन्ह का हो तो हम अलग अलग जाति का हो तो हम क्या करते हैं, घटाते हैं। अब घटाएंगे किस में से, ये माइनस में है, घटाएंगे किस में से, जो संख्या बड़ा होगा। अब जब बड़ा, ये इसका मतलब ये नहीं कि माइनस पाँच बड़ा है, सिर्फ संख्या देख रहे हैं अभी। तो पाँच संख्या जो बड़ा है दो से, तो हम पाँच में से हम क्या करेंगे, दो को घटाएंगे, तो यहाँ पर हो जाएंगे तीन। और यहाँ पर देखिए किस में से हम घटाएं, तो पाँच में से घटाएंगे, तो पाँच के पीछे क्या चिन्ह लगा है, माइनस का चिन्ह लगा है, तो माइनस का चिन्ह लगा दीजिए। अब देखिए इसी तरह से इसको भी भरना है। अब इसको कैसे घटाएंगे, तो देखिए दो में से हम घटाएंगे, देखिए प्लस माइनस करेंगे, प्लस को जब माइनस करेंगे तो यहाँ पर हो जाएंगे माइनस, प्लस माइनस का गुना करते हैं तो माइनस का चिन्ह लगता है, ये पाँच है तो पाँच। अब देखिए ये फिर से हम यहाँ पर पाँच से घटाएंगे, यहाँ पर देखिए पाँच में से हम घटाएंगे दो को तो यहाँ पर हो जाएंगे तीन। और यहाँ पर देखिए पाँच के पीछे क्या चिन्ह लगा है, माइनस का चिन्ह लगा है तो माइनस का चिन्ह लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी माइनस चिन्ह आ रहा है और यहाँ पर माइनस भी तीन यहाँ पर भी आ रहा है। तो आगे क्या कह रहा है, कह रहा है क्या माइनस पाँच प्लस दो, ये जो माइनस पाँच प्लस दो है बराबर है ये दो प्लस माइनस पाँच के, तो कहेंगे हाँ। कैसे, तो यहाँ पर देखिए माइनस पाँच प्लस दो किए हैं तो माइनस तीन आया है, और दो प्लस माइनस किए हैं यहाँ पर दो और प्लस माइनस पाँच किए हैं तो भी आया माइनस तीन, तो इसमें कहेंगे हाँ ये इसके बराबर है। तो इस तरह से आप लोग ये हमारा क्रम विनिमय गुण है, ये, ये जो है ये इसको हम क्रम विनिमय गुण कहते हैं। अब हम इसको यहाँ पर इससे आगे समझते हैं। यहाँ पर देखिए आपके बुक में क्या दिया हुआ है, यहाँ पर देखिए आपके बुक में यहाँ पर क्या दिया है, कह रहा है कुछ अन्य पूर्णांक संख्या लेकर सारणी को पूरा कीजिए वह जांचिए। यहाँ पर देखिए इसमें जो खाली जगह है उसको क्या करना है, भरना है अन्य पूर्णांक लेकर के, यानी कि कोई और पूर्णांक लेकर के। इसमें देखिए एक एग्जाम्पल में उदाहरण में दिया हुआ है, देखिए ए की जगह पर है माइनस छः, बी की जगह पर तीन, ए प्लस बी, यहाँ पर दो पूर्णांक है ए प्लस बी, पहला ए पूर्णांक और बी पूर्णांक। तो यहाँ पर इन दोनों पूर्णांक को क्या कर रहा है, योग कर रहा है, यानी कि जोड़ रहा है। देखिए ए और बी को दोनों को जोड़ रहा है, ये ए की जगह पर है माइनस छः और बी की जगह पर है तीन, तो इन दोनों पूर्णांक को जोड़ रहा है तो यहाँ पर माइनस तीन आया है। देखिए ये अलग अलग पूर्णांक है, यहाँ पर देखिए अलग अलग चिन्ह है, प्लस में और ये माइनस में। जब प्लस माइनस अलग अलग चिन्ह हो तो क्या आता है, घटता है। तो हम छः में से तीन को घटाएंगे तो तीन, और छः के पीछे माइनस का चिन्ह लगा तो माइनस का चिन्ह लगा दीजिए। फिर यहाँ पर देखिए बी प्लस ए, इसी का उल्टा कर दिया है, बी प्लस ए कर दिया है।
तो यहाँ पर देखिए बी को पहले लिख दीजिए, बी क्या है, बी तीन है तो तीन लिख दिए, और ये प्लस है तो प्लस का चिन्ह, और ए क्या है, ए है माइनस छः तो माइनस छः। अब देखिए ये प्लस माइनस मिलकर गुना जब होता है तो माइनस का चिन्ह होता है, तो छः में से हम तीन को घटाएंगे तो तीन, और ये माइनस में है तो माइनस का चिन्ह लगा देंगे। अब इसे आगे क्या कह रहा है, तो कह रहा है क्या ए प्लस बी बराबर बी प्लस ए है। तो देखिए ए प्लस बी कितना आया है, माइनस तीन है, और बी प्लस ए भी आया है यहाँ पर माइनस तीन, तो दोनों देखिए माइनस तीन आया है, तो हम कहेंगे हाँ, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा हाँ, इसमें लिख देंगे हाँ। अब देखिए इसके बाद यहाँ पर देखिए इसमें देखिए इससे पहले हम जोड़ रहे थे, अब घटा रहे हैं इसमें। तो देखिए ए घटाओ बी, तो ए की जगह पर देखिए ए की जगह पर माइनस छः और बी की जगह पर तीन है, बी की जगह पर तीन लिख दिया, और ये घटा रहे हैं तो घटाओ का चिन्ह लगा दिए। अब देखिए ये दोनों देखिए घटाओ जाति का, ये भी घटाओ में और ये भी घटाओ में, तो जोड़ देंगे, माइनस माइनस हमेशा प्लस होता है, यानी कि जोड़ते हैं, छः तीन नौ, और दोनों क्या है घटाओ जाति का है तो घटाओ का चिन्ह लगा देंगे। अब देखिए इसी का उल्टा कर दिए, बी माइनस ए, बी को पहले लिख दीजिए और ए को बाद में लिखिए। तो बी की जगह पर क्या है माइनस में तीन, सॉरी बी की जगह पर तीन है, ये तीन है तो तीन लिख दिए, और घटाओ का चिन्ह है तो घटाओ का चिन्ह लगा दीजिए, और ए की जगह पर माइनस छः है, यहाँ पर यहाँ पर भी देख सकते हैं माइनस छः है ए की जगह पर, तो माइनस छः। अब देखिए तीन है और ये माइनस माइनस मिलके क्या होता है प्लस होता है, माइनस को जब माइनस से गुना करते हैं तो प्लस का चिन्ह होता है। तो ये हो गया छः प्लस में और ये हो गया तीन प्लस में, तो छः तीन नौ। तो यहाँ पर देखिए ए, यहाँ पर आगे क्या कह रहा है, क्या ए माइनस बी बराबर बी माइनस ए है, तो हम कहेंगे नहीं, इसमें कहेंगे नहीं। अब क्यों नहीं है, तो यहाँ पर देखिए ए माइनस बी कितना आया, माइनस नौ आया है, और बी माइनस ए जो है नौ आया हुआ है। इसी तरह से यहाँ पर दूसरा उदाहरण यहाँ पर ले लेना है, दूसरा कोई एक पूर्णांक लेना है, ए की जगह पर ले लीजिए, जैसे कोई पूर्णांक ले लीजिए, यहाँ पर ले लीजिए दो, और यहाँ पर बी की जगह पर कोई पूर्णांक ले लीजिए, जैसे यहाँ पर ले लिए पाँच। अब क्या करना है, ए प्लस बी करना है, तो ए प्लस बी कीजिए, यानी कि दो प्लस तीन करिए, दो प्लस में सॉरी पाँच है तो पाँच कीजिए, कितना आता है सात। अब इसके बाद देखना है बी प्लस ए करके, तो बी को पहले लिख दीजिए, बी वाला संख्या को पाँच है बी तो पाँच, और प्लस में ए कितना है दो, तो दो। तो यहाँ पर देखिए इसमें भी आ गया पाँच दो सात। तो यहाँ पर क्या कह रहा था, क्या ए प्लस बी बराबर बी प्लस ए है, तो यहाँ पर देखिए इसमें भी ए प्लस बी भी सात और बी प्लस ए भी करते हैं तो सात आता है, तो इसमें कहेंगे हाँ, इसमें भर देना है हाँ। अब आप लोगों को जो है पेन से नहीं भरना है। अब देखिए यहाँ पर घटाव में जो है क्रम विनिमय गुण लागू होता है कि नहीं, क्रम विनिमय गुण जो है घटाव में नहीं होता है, ऐसे हम समझा देते हैं। यहाँ पर समझिए, देखिए ए की जगह पर, ए की जगह पर क्या है दो है तो लिख दीजिए दो, और घटाव का चिन्ह है तो घटाव का चिन्ह लगेगा, बी की जगह पर पाँच है तो पाँच। अब इसको घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, दो में से पाँच घटेगा नहीं तो पाँच में से हम दो को घटाएंगे तो तीन, और पाँच के पीछे घटाव का चिन्ह लगाए तो घटाव का चिन्ह लगाइए, यानी कि माइनस में तीन आ गया। और यहाँ पर देखिए बी माइनस ए करना है, पहले बी को लिखिए, बी, बी में कितना दिया है, बी की जगह पर पाँच है तो लिख दीजिए पाँच, और ए की जगह पर, ए की जगह पर कितना है दो है, तो इसमें घटाव का चिन्ह है तो घटाव का चिन्ह लगाइए, ए की जगह पर दो है तो दो, पाँच में से हम तीन दो को घटाएंगे तो तीन। यहाँ पर देखिए माइनस तीन और ये तीन आ रहा है, तो कह रहा है क्या ए माइनस बी बराबर बी माइनस ए है, तो कहेंगे नहीं, ये भी हो जाएगा नहीं। अब देखिए तीसरा कोई उदाहरण लीजिए फिर से पूर्णांक, तो जैसे हम ले लेते हैं यहाँ पर माइनस में दो और यहाँ पर ले लेते हैं माइनस में तीन, ए की जगह पर माइनस दो और बी की जगह पर माइनस तीन ले लिए, तो ए प्लस बी करना है, ए की जगह पर कितना है माइनस में दो है, माइनस में दो है और प्लस में बी की जगह पर है माइनस में तीन, और इसको हल करेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस में दो और ये प्लस माइनस मिलके माइनस का, जब प्लस और माइनस का गुना होता है तो माइनस का चिन्ह लगता है, तो ये भी माइनस में और ये भी माइनस में, जब दोनों एक जाति का हो जाए तो क्या होता है, जुट जाता है, तो तीन दो पाँच, और दोनों माइनस जाति का है तो माइनस का चिन्ह लगा दीजिए, तो माइनस पाँच आ गया। और यहाँ पर अगर हम बी प्लस ए करें, यहाँ पर माइनस तीन को पहले लिख दें, बी की जगह पर माइनस तीन है और घटाव का चिन्ह है, सॉरी प्लस का चिन्ह, और माइनस की जगह पर आप देखिए ए की जगह पर माइनस दो, तो माइनस दो। अब देखिए ये माइनस और प्लस मिलकर फिर से माइनस तीन दो पाँच, और दोनों माइनस जाति का है तो माइनस का चिन्ह लगा दीजिए और तीन दो पाँच। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी माइनस पाँच और यहाँ पर भी माइनस पाँच। तो यहाँ पर देखिए योग में जो है, योग के अंतर्गत जो है क्रम विनिमय गुण लागू होता है और घटाव में जो है क्रम विनिमय गुण लागू नहीं होता है। इसमें भी कहेंगे हाँ, ए प्लस बी बराबर बी प्लस ए है। और देखिए घटाव में नहीं होगा। अब इसी को हम अगर उल्टा करें, यहाँ पर देखिए ए माइनस बी कीजिए, ए की जगह पर कितना है माइनस दो है, ए की जगह पर माइनस दो, और बी की जगह पर कितना है माइनस तीन है, बी की जगह पर माइनस तीन, माइनस में तीन है। अब देखिए इसको जब हल करेंगे तो ये माइनस में दो और ये माइनस को माइनस से गुना करते हैं तो प्लस होता है। तो देखिए ये प्लस में हो गया तीन और ये माइनस में हो गया दो, तो तीन में से दो को हटाएंगे तो एक, और ये प्लस में तीन है तो प्लस का चिन्ह लगाते नहीं है, तो हम देखिए तीन में से घटाएं तो एक वैसे ही लिख दीजिए और इसको उल्टा कीजिए, माइनस तीन को पहले लिख दीजिए और इसके बाद देखिए घटा रहे हैं तो घटाव का चिन्ह और ये एक की जगह पर है माइनस दो, तो माइनस दो लिख दीजिए। अब देखिए ये माइनस में और ये माइनस माइनस हो गया प्लस, ये माइनस को माइनस से गुना करेंगे तो प्लस में दो और ये माइनस में तीन। तो देखिए यहाँ पर संख्या कौन सा बड़ा हो रहा है, तीन हो रहा है, तो तीन में से दो को घटाएंगे तो एक, और तीन क्या है माइनस जाति का है तो माइनस का चिन्ह लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए इसमें एक आ रहा है और इसमें माइनस एक आ रहा है, तो कह रहा है क्या ए माइनस बी बराबर बी माइनस ए है, तो कहेंगे नहीं। तो इस तरह से आप लोग प्रश्न संख्या सात तक इस वीडियो में देख लिया। वीडियो लंबा होने के कारण हम वीडियो को यहीं पे एंड कर रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो में लोग इनसे आगे देखेंगे, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।